हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope you all are fine. So student, start करते हैं हमारा नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 12, जो कि है द DOFFODILS. DOFFODILS क्या होते हैं? DOFFODILS होते हैं फ्लावर्स। एंड, uh, ये जो पोएम है वो DOFFODILS की सुंदरता बताने के लिए है कि किस तरीके से जो पोइट हैं वो एकदम खुश और आनंदित हो जाते हैं जब वो DOFFODILS को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। I wandered lonely as a cloud that floats on high over vales and hills. When all at once I saw a crowd, a host of golden DOFFODILS. तो जो पोइट हैं वो अपने आप को क्या समझ रहे हैं? वो कह रहे हैं कि मैं जो हूँ एक लोनली क्लाउड की तरह फील कर रहा हूँ। कैसा लोनली क्लाउड, यानी बिल्कुल अकेला क्लाउड जो कि ऊपर जाता जा रहा है, high, float high over vales and hills, यानी कि हिल्स के ऊपर, वेल्स के ऊपर जो है वो जाता जा रहा है। And when all at once I saw a crowd, और जब वो देखते हैं एक क्राउड, किसका? गोल्डन DOFFODILS का। बहुत ही ज़्यादा क्राउड वो देखते हैं जो फ्लावर है डैफोडिल उसका। Beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. तो कहाँ थे वो? लेक के बिसाइड, एंड कहाँ थे? ट्री के नीचे। इतने सारे जो DOFFODILS थे वो जा रहे थे। क्या कर रहे थे वो? हवा चल रही थी और वो क्या कर रहे थे? फ्लटरिंग कर रहे थे एंड डांसिंग। ऐसा लग रहा था कि जब वो हवा चल रही है, हवा से वो इस तरीके से हिल रहे थे कि मानो वो क्या कर रहे हैं, डांस कर रहे हैं, फ्लटरिंग कर रहे हैं, हिल रहे हैं इधर से उधर तेजी तेजी से। Continuous as the stars that shine and twinkle in the Milky Way. They stretched in never-ending line along the margin of a bay. 10,000 saw I at a glance, tossing their hats in sprightly dance. So, वो कहते हैं कि continuous as a star that shine, जैसे कि मिल्की वे होता है, मिल्की वे में क्या होते हैं, स्टार्स होते हैं और इत-, मतलब काउंटलेस होते हैं, इन्फिनाइट स्टार्स होते हैं। तो वो कहते हैं कि जैसे मिल्की वे में स्टार होते हैं, अनगिनत स्टार हैं, चमकते जा रहे हैं, कुछ उसी तरीके से वो जो DOFFODILS हैं वो दिखाई दे रहे हैं। यानी कि एक बार में मिल्की वे में एक बार में वो किस तरीके से दिखाई दे रहे हैं, 10,000 सॉ एट अ ग्लेंस, एक झलक में करीबन 10,000 DOFFODILS उन्हें दिखाई दे रहे हैं। जिस तरीके से मिल्की वे है, एक दरिया सा बहता है सितारों का, उसी तरीके से जो वो बे है वो वहाँ पर जो है DAFFODILS, अ, जो है दिखाई दे रहे हैं, इतने ज़्यादा, मतलब नेवर एंडिंग, वो ख़त्म ही नहीं हो रहे हैं, इतने सारे DAFFODILS हैं, बिल्कुल स्टार्स की तरह दिखाई दे रहे हैं। The waves beside them danced, but they outdid the sparkling wave in glee. तो जो वेव है उनके पास, जो एक रिवर है, वेव है, वो भी डांस करती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन, लेकिन but they outdid the sparkling wave in glee, लेकिन वो जो उनकी ग्ले है, DAFFODILS की ग्ले है, उनके सामने आउटेड है, मतलब वो उतना अपना डोमिनेंट नहीं हो पा रही है। डोमिनेंट कौन है? डोमिनेंट जो है वो DAFFODILS हैं, बिल्कुल खुशी से झूम रहे हैं, उनकी वेव ज़्यादा अच्छी लग रही है। A poet could not but be gay in such a jocund company. I gazed and I gazed, but little thought what wealth the show to me had brought. For often when on my couch I lie. So, वो कहते हैं कि वहाँ से मतलब वो अकेले हैं बिल्कुल, है ना, वो सोच रहे हैं अपने और वो देखते जा रहे हैं, देखते जा रहे हैं, एकदम लेटे हुए हैं। वो ऐसा नहीं है कि वो कुछ सोच रहे हैं, वो बस काउच पर लेटे हैं और उन्हें घूरे जा रहे हैं, घूरे जा रहे हैं, गेज्ड। इन वेकेंट और इन पैंसिव मूड। वेकेंट यानी कि जब वो काउच पर लेटे हैं, वेकेंट मूड यानी कि वो कुछ भी नहीं सोच रहे हैं, मतलब टेंशन भरा, उन्हें दुनिया में किसी की भी चिंता नहीं है, ना ही पैंसिव मूड, ना ही उन्हें किसी की फिक्र है। The flash upon that inward eyes which is the bliss of solitude. जब भी वो अपनी आईज मतलब सोच रहे हैं तो वो उन्हीं DAFFODILS के बारे में, वो जो झलक उन्होंने देखी वो DAFFODILS की उन्हें नज़र आ रही है। And then my heart with pleasure fill, और वो सोचकर मेरा जो हार्ट है वो कैसा है, एकदम खुशी से आनंदित हो जाते हैं वो। And dance with the DAFFODILS, और DAFFODILS के साथ वो डांस करने लगते हैं। तो ऐसे ही जब हम बैठे होते हैं और कभी मन होता है तो एक झलक हम देख लेते हैं किसी की, जब मन नहीं होता कुछ भी सोचने का, कोई भी काम नहीं करने का, तो उस टाइम पर हम कुछ ऐसी चीज़ सोचते हैं जिससे हम खुशी से भर जाते हैं। उसी तरीके से जो पोइट हैं ये बैठकर सोच रहे हैं DAFFODILS के बारे में, उनके साथ डांस कर रहे हैं, एकदम आनंदित हो रहे हैं DAFFODILS के बारे में सोचने में। सो स्टार्ट करते हैं बच्चों exercise. So what was a poet doing when he saw the DAFFODILS? तो जब वो DAFFODILS देखते हैं तो वो क्या करते हैं, वो एकदम आनंदित हो जाते हैं DAFFODILS को देखकर। What does the poet compare himself to? तो पोइट किससे कंपेयर करते हैं अपने आप को? पोइट करते हैं क्लाउड से कंपेयर, कि मैं एक लोनली क्लाउड हूँ जो हाई ओवर, अ, जो है चला जा रहा हूँ हिल्स के ऊपर, विल्स के ऊपर।
Where were the daffodils growing? DAFFODILS कहाँ? Beneath the tree beside the river. What were the daffodils doing in the breeze? वो क्या कर रहे हैं ब्रीज में? वो जो है डांस कर रहे हैं ब्रीज में। How does the poet compare the daffodil to the star? कैसे उन्होंने कंपेयर किया? जिस तरीके से मिल्की वे में स्टार्स हैं, काउंटलेस स्टार्स हैं, उसी तरीके से DAFFODILS का जो दरिया है एक मिल्की वे की तरह ही, अ, जो है, अ, चलता जा रहा है। How did the poet feel in the company of daffodils? He enjoyed, और बहुत ज़्यादा सुकून वाली फीलिंग है उन्हें। जब वो कुछ भी काम करना पसंद नहीं कर रहे हैं तो वो सोच के खुश हो रहे हैं बैठे-बैठे कि हाँ DAFFODILS की एक झलक लेकर उन्हें, उनका जो हार्ट है वो एकदम खुश हो रहा है, एकदम हैप्पीनेस, अ, जो है उन्हें फील हो रही है। Take the correct option. The poet wandered lonely as cloud. He saw a crowd of, किसका देखा था crowd? DAFFODILS. And dash were dancing in the breeze, DAFFODILS. Dash saw at a glance. तो 10,000 saw at a glance, मतलब एक बार में 10,000 DAFFODILS उन्हें नजर आ रहे थे एक झलक में। So student, this is all about the poem. I hope you enjoy this poem. मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में. Thank you so much.